शेहर के पूर्वनागपूर परिसर में गांधी जैन्ती के उपलक्ष में आयुश मंत्रा लद्वारा प्रमानित आयुश रक्षा कीट का निशल कवितरन विधाय कृष्णा खोपड़े के हाथों किया गया है शेतरी आयुश रक्षा कीट का निशल कवितरन के आगया है आज आयुश रक्षा कीट चा वाटपाव अमचे बुद्ध पुर्यातून गांधी जी चा मात्मा गांधी जी जैन्ती चा निमित्याने आज आठीकानी शुरू होता है आयुश रक्षा कीट चा वाटपाव अमचे डाक्टर प्रमुख सन्मानी रेड्डे साहिब आनी तैंचा सगल्या टीम नी मिडून आज या कीट चा वाटप या ठीकानी ओना रहा है नहां कंटीनू कारेकरम शुरू रहा ना रहा है आज या ठीकानी हा कारेकरम शुरू होता है प्रतेक घरी दोन-दोन कीटा चा वाटप आपन सगले मिडून या ठीकानी देना रहा आनी रेड्डे आनी आमचे सगले प्रमुख कारे करते या कीट चा वाटप प्रतेक घरो गरी जाओन तैंचा फार्म भरतेल आनी या कंटीनू कारेकरम हा प्रोसेस मदे हा शुरूर हाना रहा है यान अंतर सुदा आमे पुर्वन आकपुरू चा दाही प्रभागा मदे आमी प्रतिक प्रभागा मदे अशा प्रकार चे चार चार पाच पाच कारेकरम घुण हे कीट वाटप करना रहा हूँ जेने कुरू जनते चे स्वास्त चांगला रहील कोरोना महामारी के चलते वर्तमा अस्तिती में रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ाने की जरुरत है उसी के चलते आयुश रक्षा कीट का निश्यल्क वितरन आज गांधी जैन्ती के उपलक्ष पर किया जा रहा है और ये Central Council for Research in Ayurvedic Sciences ये CCRS के अंडर है और Ministry of Ayush, Ayush Mantralai के अंतरगत है ये नंदनवन में है और खास करके Ayush Mantralai ने इस योजना को तयार किया है पूरा भारत देश में जो कोरोना का मुक्त करना, कोरोना को प्रिवेंशन करने के लिए ये कारेक्रम चालू है टोटल 2,00,00,00 participants को हम लोगों को दवाई देएंगे यहां पर खास करके नागपुर में 6,000 लोगों को हम लोगों को participation को हम लोग दवाई देएंगे उसको Ayurveda रक्षक kit बोलके उसका नाम दिया हुआ है तर्मिस यह आज जो अपना जो इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए एक कीट है और एक कीट में चार दवाई है एक तो टाबलेट सम्चमनी बटी है सम्चमनी बटी दिन में दो बार लेना है दो गोली सुबा दो गोली रात को और एक चवण प्राश है चवण प्राश चे ग्राम सुबार के टाइम पे दूद के साथ में लेना है और एक आईश काड़ा है अईश कड़ा 1.500 ml पानी में 3 ग्राम उसको जैसे चाह का जो जैसे डिकॉशन बनाते हैं वैसे बनाके उसको दिन में एक बार लेना है और अनुतेल का है अनुतेल का जो नस्य है जो अनुतेल नाकिक में दो बूंद दो बूंद सुबह और शामपूर डालना है और एक खास कर करके SC-dominated population area में इसको यह कर रहा है तो SC-domination का जो colonies है उसको सेलेक्ट किया है हम लोग ने यह इस्ट नाकपूर में कास करके हमारा जो माननी आमदार साब खृष्णाजी कोपडे साब ने हम लोगों को बहुत सहकार किया यहां लोकल कार्पूलेटर ने काफी सहकार कर दिया कि यहां पर जो कुनाल देशमुक है उन्होंने भी काफी सहकार किया यह एरिया सेलेक्शन किया और इसमें एनमसी का कमिश्णर और कलेक्टर साब रविंद्र टाकरे साब यह सभी का मदद से हम लोग यहां पर अभी कारेक्रम चालू कर रहा है कैमेला परसन दिरेंत रखोबरागड़े के साथ शितिजा देशमुक की रपोर्ट इंगी सेन नापपूर